Good morning, welcome to my YouTube channel. और सुबह सुबह का व्यू देखिए कितना ज़्यादा सुंदर है Shimla में। ये ना लंगूर है और पेड़ पे बैठे हैं, ये अभी तक खिड़कियों में भी नाच रहे थे अभी तक। और बस अब हम रेडी होने वाले हैं और हम लोग जाने वाले हैं संजौली। और आज हम संजौली में थोड़ी सी शॉपिंग करने वाले हैं। संजौली में ना बहुत बड़ा विशाल मेगा मार्ट है, वहाँ पे जाके हम लोग थोड़ी बहुत शॉपिंग करेंगे। तो बाकी मैं आपको मिलती हूँ संजौली में। आज मैं संजौली दिखाने वाली हूँ आपको। हम लोग ना विशाल मेगा मार्ट लोकल बस में जा रहे हैं। आपको अगर विशाल जाना होगा और संजौली जाना होगा तो आपको लोकल बसेस मिल जाती है ईज़िली। 5-6 रुपये किराया लगता है, इतना लेते हैं। और बाकी अब विशाल चलते हैं और थोड़ी सी शॉपिंग वॉपिंग करती हूँ अब विशाल जाके मैं, और थोड़ा इंजॉय करती हूँ। ये रहा संजौली का बाज़ार। बाद में मैं पैदल आऊँगी तो मैं आपको पूरा संजौली दिखाऊँगी। और ये ना मेरे को व्यू भी बहुत अच्छा लगता है संजौली का। हम लोगों की शॉपिंग डन।
दिखानी है, दिखानी पड़ेगी।
नहीं नहीं
ये अब मतलब खोल के भी दिखानी पड़ेगी।
नहीं नहीं,
तब ठीक है।
हम लोग ना संजौली आए थे थोड़ा सा शॉपिंग करने। मैं दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे हम लोग संजौली आए थे विशाल मेगा मार्ट थोड़ी सी शॉपिंग करने। यहाँ ना बहुत बड़ा स्टोर है और संजौली का रश।
आगे से दिखाना।
हाँ दिखाऊंगी आगे से आपको पूरा संजौली दिखाऊंगी। ये रहा संजौली बाज़ार, जो संजौली बाज़ार ने काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाती है ईज़िली। और जो संजौली बाज़ार है ना, जो संजौली एरिया है, यहाँ पे जो मैक्सिमम लोग रहते हैं ना वो रहते हैं अपर हिमाचल के, जैसे रोहड़ू, सराहन, कोटखाई, ठियोग, जुब्बल, चौपाल, इस एरिए के। मैं भी एक टाइम पे संजौली रहती थी, इसीलिए मुझे पुरानी यादें ताज़ा हो गई <laughs> जितनी भी पुरानी यादें थी। संजौली की एक और ख़ासियत है कि यहाँ पे ना शायद शाम के टाइम में, मेरे को टाइम याद नहीं है कि 5 बजे कि 6 बजे दोनों साइड से ना गाड़ियाँ चलनी बंद हो जाती है मेन बाज़ार में। तो यहाँ पे लड़का लड़कियाँ दोनों आते हैं और एक दूसरे को टशन मारते हैं। <laughs> हम भी ये करते थे, तभी मेरे को, मैं बोल रही हूँ ना, पुरानी यादें ताज़ा हो गई। और बाकी ये रहा पूरा संजौली। संजौली का व्यू तो बहुत ज़्यादा सुंदर है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये देखने में। पर सच बोलूँ एक बात यार, जब यहाँ तक जाना पड़ता है ना, जो नीचे नीचे घर है, तो बैंड बज जाती है, आप सोच नहीं सकते। संजौली घूमने के बाद ना अब मैं आपको दिखाने वाली हूँ संजौली कॉलेज। तो आज मैं आपको कॉलेज भी दिखाने वाली हूँ। चलिए, एक्साइटेड <laughs> पुरानी यादें।
आगे भी कर रहे हो ना।
ये सारा रास्ता बन रहा है आजकल।
ये तो नया बनाया है ना,
हाँ, हमारे टाइम में नहीं था।
सही है। बर्फ पड़ेगी चाहे बारिश होगी।
हाँ, बारिश होगी तो फिसलेंगे नहीं, नहीं बहुत स्केट करते हैं यहाँ पे। बस अब हम कॉलेज पहुँचने वाले हैं। ये रहा संजौली कॉलेज।
आगे को है, हम अंदर नहीं जा सकते क्योंकि बंद है।
ये देखो कार्य प्रगति पे।
हाँ, काम चला हुआ है आजकल। कॉलेज तो दिखा लिया ना, तो मैं आपको मेन एंट्री भी दिखाती हूँ। मेन एंट्री रही यहाँ से, यहाँ से जाते कॉलेज के अंदर नए नए बच्चे जो पढ़ने आते हैं। अब मैं IGMC दिखाने वाली हूँ आपको। वैसे हम लोग पैदल जा रहे हैं ना, तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा थक गए। हम लोगों को आधा घंटा तो लग ही जाएगा मार।
वो जो है IGMC दिखाना क्या है,
हाँ दिखा, यहीं से दिखा, वो सामने IGMC रहा।
वो IGMC और वो लॉन्गवुड है जहाँ हम रुके हैं।
हाँ, जहाँ हम रुके वो लॉन्गवुड है, उसके बीच में है आपका RKMV।
हाँ वो रेड छत वाला RKMV है, ये IGMC है।
हाँ चलो
चलो भाई
शुक्र है हम लोग ना IGMC पहुंच गए, क्योंकि चल चल के ना पैरों में दर्द हो चुके हैं अब तो। सच बोलूँ तो अब आदत नहीं रही है चलने की। और ये देख रहे हो आप इतने सारे बच्चे, ये है मेडिकल कॉलेज के बच्चे। IGMC में ना मेडिकल कॉलेज भी है। IGMC ना बहुत बड़ा हॉस्पिटल है हिमाचल का। पहले ने पूरे हिमाचल को कवर करता था, एरिया को, मतलब जितने भी अपना लोअर अपर दोनों साइड को कवर करता है। पर अब ना एक और फ़ायदा हो गया हिमाचल में, हिमाचल में खुल चुका है एम्स हॉस्पिटल। <laughs> तो इसका काफ़ी फ़ायदा हुआ है हिमाचल वालों को। और मैं ना जल्दी जल्दी चल रही हूँ कि अक्षय को बोल रही हूँ कि जल्दी जल्दी चलो, क्योंकि यहाँ पे ना आजकल कोरोना है, तो हम लोगों को ज़्यादा टाइम यहाँ पे मतलब भीड़ भड़ाके से जितना हो सके निकल जाना चाहिए। प्रिकॉशन अपने हाथों में है, इसीलिए। पर अक्षय माने तब ना। IGMC में ना वैसे बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ही क्राउड है। बाकी इस सुंदर व्यू का नज़ारा लीजिए और बाकी आप IGMC का देखिए कि कैसा है IGMC Shimla का बहुत ही फेमस हॉस्पिटल। मेरे ना पैर में चोट आ गई, तो मैं बैंडेज लगा रही हूँ।
देख लो IGMC भी नज़दीक है, मैं भी आपको IGMC ले जा सकता हूँ।
IGMC पर बहुत रश है अब, नहीं अंदर हो शायद नहीं सर्जरी होगी तो तो सामने IGMC दिख रहा है।
ये पूरा ही IGMC है। वैसे किसी को ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए यहाँ जाने के।
कितनी चोट लग गई। चलो हो गया काम खत्म।
ओ ये तो सही आ रही है यहाँ पे है।
फोटो ले ले फिर ले रही हूँ। हम लोग ना कॉलेज घूमने के बाद हम लोग आए कैंटीन सामान लेने, तो मैं दिखाती हूँ हम लोगों ने क्या ख़रीदा है। अब बहुत एक्साइटेड हो जाओगे। मैंने तो नहीं खरीदा, ये अक्षय ने ख़रीदा है। उसने किसी सहेली को देना है या सहेले को देना है, वो नहीं मेरे को पता। मैं दिखाती हूँ आपको। ये रहा हम लोगों का कैंटीन का सामान, हमने बड़ा कुछ लिया हुआ है। और ये रही, ये अक्षय ने अपने सहेले को लिया कि सहेली को?
ये मैंने अपने लिए लिया।
तू लड़की है जो वोडका पिएगी।
कैंटीन में खड़े हो अभी आप। इसमें लिखा भी है for sale in Himachal CSD only. ये वाली सही होती है, मैं बता रहा हूँ आप।
हाँ, तो इसने अपने सहेले को देना या सहेली को, हम वही पूछ रहे हैं, पर वो समझ नहीं आ रहा है किसने देना किसको है। देखो अब
माते को पिलाएंगे आज रात को थोड़ा थोड़ा पानी, तो उससे पहले पानी में मिक्स करके दे दूंगा ना मैं ये, मम्मी को तो पता नहीं चलेगा,
तू तो दिल्ली जा रहा है और जो बेचारी मम्मी गोल गोल घूमेगी।
वो फिर आप संभाल लेना।
No thank you so much.
ये है BSNL office.
Good morning. आज 8 तारीख है, आज मैं वापस जाने वाली हूँ और मतलब मैं हमीरपुर जाऊँगी। अक्षय कल दिल्ली चला गया और मम्मी रामपुर जाएंगे। और आज बहुत बड़ा दुख वाला दिन भी है क्योंकि आज ना जो हमारे राजा वीरभद्र थे और वो हिमाचल के ex-CM भी रहे हैं, उनकी आज मृत्यु भी हुई है। और वो आज बोला जा रहा है कि सुबह के टाइम 4:30 3-1 बजे उनकी डेथ हुई है। अब प्रॉपर टाइम तो किसी को पता नहीं है, इसीलिए आज हिमाचल पूरा बंद रहेगा। तो फिर बड़ा ही ज़्यादा दुख हो रहा है। बस हम यही कामना कर सकते हैं कि उनकी आत्मा को शांति मिले। वैसे भी ना वो काफ़ी टाइम से बीमार चल रहे थे, काफ़ी टाइम वो PGI भी रहे, उसके बाद वो IGMC आए और उन्हें राजा जी को कोरोना भी हुआ था। एक बार नहीं हुआ, उन्हें 2 टाइम हुआ। वैसे भी कोरोना से बहुत ज़्यादा वीकनेस आती है। बड़ा ही दुख है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, बस यही बोल सकते हैं हम लोग। बाकी मैं अब जाने वाली हूँ हमीरपुर। देखो अभी बस स्टैंड का क्या सीन है, बसेस तो चल ही रही होगी, बसेस तो बंद नहीं होगी मेरे हिसाब से। और कल का ब्लॉग भी आधा रहा, रीज़न कि कल ना बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गई थी मैं, क्योंकि हम लोग पहले तो पैदल घूमे विशाल में, उसके बाद हम लोग जो संजौली से पूरा रिज कवर करते हुए कैंटीन गए, सामान लिया, फिर दीदी आए वहाँ पे, फिर अक्षय की पैकिंग वैकिंग की, बस पूरा शाम उसमें ही निकल गई, पता ही नहीं लगा टाइम का कि टाइम कब हुआ, इसीलिए। बाकी मैं आपको बस स्टैंड मिलती हूँ और देखती हूँ कि बसेस तो चल ही रही होगी। मुझे प्रॉब्लम है कि लोकल बसेस भी चलनी चाहिए वैसे तो।
चलो मैं बताऊंगी आपको जो भी सिचुएशन रहती है। तो मिलती हूँ थोड़ी देर में। बसेस तो चल रही है और हम लोग पहुंच चुके हैं ओल्ड बस स्टैंड, और यहाँ से हमें जाना है फिर न्यू बस स्टैंड। और बाकी देखिए सुंदर व्यू, कितना ज़्यादा सुंदर व्यू है यहाँ से ना, बहुत अच्छा व्यू दिखता है।
मैं और मम्मी ना चल पड़े अब अपने अपने ठिकाने। मम्मी मैं आपको ट्रेन दिखाती हूँ, टॉय ट्रेन।
ये रही टॉय ट्रेन ना, इसमें ना यार सफ़र करने में सच बोलूँ तो बहुत मज़ा आता है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो shimla आते हो ना तो टॉय एक बार तो बनता है टॉय ट्रेन में सफ़र करना। अब हम लोग जाने वाले हैं न्यू बस स्टैंड, तो मैं अब आपको न्यू बस स्टैंड दिखाने वाली हूँ। ये रहा न्यू बस स्टैंड, ये काफ़ी बड़ा है। यहाँ से सब जगह के लिए बसें जाती है, आपका अपर के लिए, लोअर के लिए, चंडीगढ़ के लिए, दिल्ली के लिए, सब जगह के लिए बसें जाती है। मम्मी को तो ना मिल गई थी लिफ्ट रामपुर के लिए, पर मुझे जाना पड़ेगा बस में ही। और बस मैं भी बस स्टैंड में बैठी हूँ और बस का चलने का वेट कर रही हूँ। इस समय रश बिल्कुल नहीं है, बस बिल्कुल खाली है। बस स्टैंड मैंने आपको दिखा दिया, रास्ते में कुछ मिलेगा सुंदर सुंदर तो मैं दिखाऊंगी, पर वैसे भी मैं बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गई हूँ, पर मैं कोशिश करूँगी फिर भी। तो थोड़ी देर में मिलती, थोड़ी देर में क्या क्या पता मैं हमीरपुर जाके ही मिलूँ आपको।
Shimla से ना हमीरपुर तक 6 घंटे लगते हैं बसेस में, क्योंकि बस बड़ी रुक रुक के चलती है इसीलिए। और बाकी हमीरपुर आके भी ना मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, क्योंकि यार कितना ज़्यादा सुंदर व्यू है हमीरपुर का भी, और अपने घर आके तो सबको ही खुशी होती है। I hope आपको ये मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर लेना, और जो चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को क्लिक कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ ना आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Bye bye.